वक्त की एक और बड़ी खबर आपके सामने हम रख रहे हैं। सांसदों के निलंबन पर कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला का भी बयान सामने आया है। लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई। सरकार विपक्ष मुक्त संसद चाहती है, विपक्ष की आवाज दबाने की कोशिश की जा रही है, ये कहना रणदीप सुरजेवाला का।
संसद से विपक्ष के तमाम सांसद 90 से ज़्यादा को निलंबित कर दिया गया है। हंगामे का दौर जारी है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद रणदीप सिंह सुरजेवाला जी हैं। रणदीप जी, एक तरफ इतनी ऐसी कार्रवाई हुई है तमाम सांसदों के खिलाफ विपक्ष के, और एक तरफ इंडिया गठबंधन की बैठक होने जा रही है, तो कितना फेविकॉल का काम करेगा ये इंडिया गठबंधन के लिए इस तरह की कार्रवाई?
पचहत्तर साल में जो देश में कभी नहीं हुआ, मोदी सरकार ने वो कर दिखाया। विपक्ष मुक्त संसद, जिस प्रकार से प्रजातंत्र को बुलडोजर के नीचे संसद की परिपाटियों के साथ रौंद दिया गया, जिस प्रकार से विरोध में या सवाल पूछती हर आवाज को दबाने का षड्यंत्र किया जा रहा है, जिस प्रकार से विपक्ष मुक्त संसद बनाई जा रही है, हर नागरिक को, आपके दर्शक को ये पूछना पड़ेगा खुद से सवाल, क्या अब इस देश में प्रजातंत्र और संविधान बचा है या फिर मोदी सरकार ने उसे बंधक बना लिया है? क्या अब संसद एक इमारत का नाम है जिसमें सवाल नहीं पूछे जाएंगे, जिसमें एक तरफा मोदी सरकार का डायलॉग होगा और सब लोग उस पर ताली बजाएंगे और अगर कोई सवाल पूछेगा तो उसे संसद से बाहर निकाल दिया जाएगा? तो फिर ऐसी संसद के मायने क्या हैं? क्योंकि संसद बिल्डिंग का नाम नहीं, संसद इस देश की प्रजातांत्रिक आत्मा का नाम है, इस देश में संविधान की सुरक्षा का नाम है, इस देश में प्रजातंत्र को प्रबुद्ध करने की एक इमारत का नाम है। एक वो ईंट और मिट्टी से बनी हुई इमारत नहीं, इस देश की कुर्बानी की परिपाटी पर बनी हुई, बुनियाद पर बनी हुई इमारत, इस देश के मौलिक अधिकारों के आधार पर बनी इमारत का नाम संसद है। और आज उस संसद की उस हर मर्यादा को बुलडोजर के नीचे कुचलकर तहस नहस कर दिया है मोदी सरकार ने।
और आइए रुक कर लेते हैं कांग्रेस मुख्यालय का, जहां से हमें ज्वाइन कर रहे हैं कुमार विक्रांत ज्यादा अपडेट्स के साथ, जिन्होंने अभी रणदीप सुरजेवाला से बातचीत भी की थी, आपको हमने सुनवाया। बड़े आरोप कुमार यहां पर इन्होंने भी लगाए हैं रणदीप सुरजेवाला ने, ये साफ तौर पर कहते हुए कि यहां पर लोकतंत्र को खत्म करने की कोशिश की जा रही है। जब आप पूरे विपक्ष को बाहर कर देंगे तो सदन आप कैसे चलाएंगे?
जी, निश्चित तौर पर देखिए, कांग्रेस जिस तरीके से पांच राज्यों के जो चुनाव हुए विधानसभा के, चार राज्यों में उसको मुंह की खानी पड़ी। उसके बाद जो इंडिया गठबंधन था उसमें तमाम आवाज़ें उठ रही थी, कांग्रेस के खिलाफ अखिलेश, केजरीवाल, मायावती की आवाज़ें थीं। उसके बाद में जिस तरीके की कार्रवाई हुई है तो कांग्रेस को लगता है कि ये एक फेविकॉल का काम करेगा और आज इंडिया गठबंधन की बैठक भी होने वाली है और इसके पहले तय कर लिया गया है कि मोदी हटाओ की बात ना की जाए, बल्कि जनता से जुड़े मुद्दों की बात की जाए, वैकल्पिक एजेंडे की बात की जाए। ये शुरुआती तौर पर तय कर लिया गया है और यही लगातार नेता बयानबाजी कर रहे हैं, हमलावर हो रहे हैं। और एक बात मैं बता दूं, 2024 की जो लड़ाई है उसका बिगुल बज चुका है, अब कोई पीछे हटने को तैयार नहीं है। संसद से लेकर सड़क तक, संसद के परिसर पर हर जगह आमने सामने की ये लड़ाई है। एक तरफ एनडीए जिसका चेहरा करिश्माई प्रधानमंत्री मोदी हैं, करिश्माई इसलिए कि 14 और 19 में उन्होंने जीत दिलाई, भारी जीत दिलाई एनडीए को, और दूसरी तरफ लगातार विपक्ष ये कह रहा है कि उसके वो किसी चेहरे के साथ नहीं जाएगा, बल्कि मोदी बनाम भारत, मोदी बनाम इंडिया, मोदी बनाम देश की जनता, मोदी बनाम गरीबी, बेरोजगारी, इन मुद्दों पर चुनाव लड़ेगा।
जी। जी। जी।
अब लेकिन जिस तरीके से तमाम महत्वाकांक्षी नेता विपक्ष में हैं, उन सबको एक सूत्र में पिरो पाना एक बड़ी चुनौती है।
और ये बड़ा चैलेंज बिल्कुल है विक्रांत, और खास तौर पर आज इस पूरे डेवलपमेंट पर नजर इसलिए बनी रहेगी क्योंकि इंडिया अलायंस की आज बैठक भी होने वाली है, उसका अपडेट भी आपसे आगे हम लेंगे।
इसलिए 2024 की लड़ाई आगाज हो चुका है, अंजाम और आगे कैसे बढ़ेगा और तीखापन आएगा, ये देखिए।
इस वक्त की एक और बड़ी खबर आपके सामने, TV9 Bharatvarsh से कांग्रेस सांसद प्रमोद तिवारी ने कहा कि ये लड़ाई मोदी बनाम भारत, मोदी बनाम इंडिया की है। ये प्रमोद तिवारी की तरफ से कहा गया है। संसद की सुरक्षा में चूक पर गृह मंत्री बयान नहीं देते, ये सरकार विपक्ष मुक्त संसद चाहती है, बाकी सांसदों के संसद में रहने का क्या फायदा।
संसद में विपक्ष के तमाम सांसद सस्पेंड हो गए हैं। इस बीच में इंडिया गठबंधन की बैठक भी होने वाली है। आखिर क्या होने वाला है सियासत की गलियों में, खासकर विपक्ष में, हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं राज्यसभा में कांग्रेस के उपनेता प्रमोद तिवारी जी। प्रमोद जी, सबसे पहले तो एक दो तीन नहीं नब्बे के ऊपर सस्पेंड, क्या कहेंगे आप तो पुराने सियासतदान हैं।
आज दुखी मन से कह रहा हूँ कि लगता है अब देश में लोकतंत्र समाप्त होना करना चाहती है सरकार। मेरा आरोप सरकार पर है, पीठ पर इसलिए नहीं है कि पीठ पर कोई भी विचार मैं नहीं रखना चाहता, क्योंकि किसी सदस्य का निष्कासन सरकार के प्रस्ताव पर होता है। आज तक के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ था कि दो लोग सुरक्षा घेरे को तोड़कर बाहरी जहां पर दिल्ली पुलिस का है उसको तोड़ें, सदन के अंदर आए, जहाँ पे सुरक्षा हवाले है स्पीकर साहब के, डिप्टी स्पीकर साहब के, वहाँ पहुँचे और फिर दर्शक दीर्घा पहुंचकर भाजपा के एमपी के पास पर, यानी उनके द्वारा आमंत्रित सदस्य कूद जाए सदन सदस्यों के बीच।